नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है Pyara Hindustan पर। कैलेंडर वर्ष 2024 की शुरुआत हो चुकी है। देश भर से आप देख रहे होंगे अलग अलग विजुअल्स, कोई जम्मू कश्मीर की पहाड़ियों से लेकर के अगर बात की जाए तो केरल के समुद्र तक की, वहाँ के अगर बात की जाए तो जो बीच है वहाँ तक की जो है वो खबरें आप देख रहे होंगे, लोग जा रहे हैं नया वर्ष मनाने। लेकिन इस समय मैं मौजूद हूँ मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम की नगरी Ayodhya में। सामने ही रामलला का जो मंदिर है उसका निर्माण जोरों शोरों से चल रहा है और 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा के बाद जो है वो यहाँ पर मंदिर भक्तों के लिए खोल दिया जाएगा। उसके बावजूद बाहर से ही अभी जो है मंदिर के दर्शन करने के लिए आप देख सकते हैं बड़ी संख्या में लोग जो है वो पूरे देश भर से आज यहाँ पहुँच रहे हैं और सुबह से ही इसी प्रकार से भक्तों का तांता लगा हुआ है। आइए बात करते हैं यहाँ पर जो पूरे देश भर से लोग आ रहे हैं दर्शन करने के लिए, क्या कहना है उनका Ram Mandir को लेकर के, और साथ साथ अभी जो वर्तमान परिदृश्य चल रहा है 2024 एक जो है इंपॉर्टेंट ईयर है, पॉलिटिकली वाइज भी देखा जाए, देश को दिशा देने वाला चुनाव आ रहा है, उसके बारे में भी बात करें। जी, पहले नाम बताइए आप।
हाँ, मेरा नाम महेश प्रसाद बगवाड़ी है, मैं केदारनाथ से बिलोंग करता हूँ।
केदारनाथ धाम से आप।
जी, केदारनाथ धाम से। और हम जो है अपनी यात्रा पर जो है बाबा केदारनाथ धाम के तीन बसें यहाँ पर पहुँच चुकी हैं और यहाँ पर श्री राम जन्मभूमि का जो है जो कार्य हो रहा है माननीय मोदी जी के उससे, तो हमें ये लगता है कि 2024 में प्रचंड बहुमत से हमारे माननीय मोदी जी जो है हमारे भारत के प्रधानमंत्री जो है यशस्वी और तेजस्वी जो भारत के लिए एक रत्न होके उभरे हुए हैं। तो हम चाहते हैं हमारे जो क्षेत्रवासी हैं या चाहे पूरे भारतवासी, उनको फिर जो है प्रधानमंत्री की गद्दी पर चाहते हैं।
देखिए, आप केदारनाथ धाम से आते हैं, पीएम मोदी का आपने जिक्र किया, तो अभी हमने देखा केदारनाथ धाम भी जब पीएम मोदी का जाना हुआ, चाहे वहाँ पर आदि गुरु शंकराचार्य जी की मूर्ति का अनावरण करना हो या फिर वहाँ जाकर के ध्यान लगाना हो, उस पर भी विपक्ष ने बहुत रार मचाया था। अभी फिर से Ram Mandir को लेकर बहुत रार मचाया कि ये तो पॉलिटिकल है, कोई राष्ट्रीय कार्यक्रम नहीं है, ये सब चीजें हैं।
देखिए, ये वैसे पॉलिटिकल नहीं कहना चाहिए उन जो विपक्ष वाले हैं, हमें ये नहीं है, हम तो जो कार्य हो रहा है जमीनी स्तर पर दिख रहा है, उसके लिए माननीय मोदी जी की हम तभी जो है प्रशंसा कर रहे हैं।
जो प्रत्यक्षदर्शी दिख रहा है,
यदि अगर वही काम नहीं होता तो हम क्यों प्रशंसा करते। काम जोरों पर चल रहा है, केदारनाथ पर भी उनका, केदारनाथ क्या पूरे जितने भी हमारे धाम हैं सब पर उनका जो है पूरी नज़र है। और हम चाहते हैं ऐसे जो दो बजे रात, हम भी उन्हीं के चरणों के पारदर्शी हैं, हम भी जो है दो दो बजे उन्हीं के <laughs> थोड़ा उठ करके और जो प्राणायाम है जो है उसी से हम तो ये कहते पूरे भारतवर्ष जो है उनको उन जो उनकी जो प्रेरणा है उस उसी पर चल कर के और भगवान उनको खूब शक्ति दे। भगवान रामचंद्र जी जो है उनकी जो है स्मरण शक्ति है और उनको ऐसी ताजगी दें कि जो हमारे भारत के लोग जो है अभी तक जब तक उनका जीवन रहे तो वो अपना समय प्रदान करते रहें।
आप सब सब केदारनाथ धाम से आए हैं? जी, आपका क्या नाम है?
मैं मैं भी पवित्र धाम उत्तराखंड केदारनाथ जी से आया हूँ। यात्रा पर हम लोग निकले हैं। हम लोगों की चार बसें हैं और इधर गया जी, रामेश्वरम, द्वारिका, जगन्नाथपुरी जा, हम लोग जा रहे हैं। Ayodhya दर्शन करने आए हैं, भगवान रामचंद्र जी के दर्शन करने आए, मोदी जी और योगी जी के उससे जो है हमें बड़ी प्रसन्नता हुई कि वह देखो कितना सुंदर भव्य Ram Mandir बना हुआ है। और मोदी जी को भी भगवान केदारनाथ जी का आशीर्वाद है, योगी जी को भी भगवान केदारनाथ जी का आशीर्वाद है।
योगी जी वैसे तो रहने वाले उत्तराखंड में ही।
उत्तराखंड के हैं जरूर है, है कि नहीं, पर मोदी जी को भी बाबा केदारनाथ जी का आशीर्वाद है। इस भगवान केदारनाथ जी जब वो तपस्या कर रहे थे मोदी जी केदारनाथ जी में, तो भगवान केदारनाथ जी ने उनको आशीर्वाद दिया, जाओ बेटा तुम अच्छा काम करो, राज का काम करो, परोपकार का काम करना। तो भगवान ने उनको बहुत बड़ा आशीर्वाद दिया, बाबा केदारनाथ जी, योगी जी को भी, मोदी जी को भी।
तो अभी 24 चुनाव आ गया, बहुत अहम चुनाव है।
बहुत हम तो भगवान केदारनाथ जी से और श्री भगवान रामचंद्र जी से यही जय जयकार मनाते हैं। मोदी जी करोड़ों अरबों वोटों से जो है विजयी बने।
जी जी जी, ठीक, और भी लोग आए हैं उनसे बात। आपका क्या नाम?
मेरा नाम देवी प्रसाद जी है।
आप भी केदारनाथ धाम?
देवी प्रसाद जी शास्त्री केदारनाथ के पुरोहित।
अच्छा जी।
हम केदारनाथ आए।
हाँ।
यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम धर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। लिखा हुआ है वेदों में, जब जब धर्म, धर्म के अधर्म नाश होगा और अधर्म तेज होगा तब तक मैं भगवान मान जन्म लेंगे। त्रेता में भगवान राम ने जन्म लिया, द्वापर में कृष्ण ने जन्म लिया। हम ये चाहते हैं कि हमारा जो Ram Mandir है वो भव्य बने। नीलाम भुज श्यामल कोमलांगम सीता समारोपित वाम भागम पाणो महासायक चारु चापम नमामि रामम रघुवंशनाथम। हम ये चाहते हैं कि मोदी और योगी की जोड़ी हमेशा बने रहें और आप लोगों के आशीर्वाद से, आप जनता के आशीर्वाद से वो खूब फूले फले, हमारा सनातन धर्म अमर रहे।
अभी आपने कहा कि भव्य मंदिर बने, एकदम तैयार हो रहा है एकदम सामने, और 22 जनवरी से प्राण प्रतिष्ठा, उसके बाद मंदिर खुल जाएगा भक्तों के लिए।
अब बाईस तारीख को आएँगे, जहाँ तक कोशिश करेंगे। अब आने नहीं रहने, अब सरकार अब वो तो मैंने आने कल ही मैं यहाँ सील हो गया था, हम आठ किलोमीटर आगे रुके।
तो नहीं तो फिर 23 को आएंगे। अच्छा,
तो आना ये दर्शन, दर्शन के लिए आए हुए हैं। आप लोगों के माने मीडिया वालों से भी धन्यवाद है। आप माने सब लोगों का आशीर्वाद है हमारा, केदारनाथ के आशीर्वाद है भगवान केदारनाथ। जय जय श्री केदार।
क्या नाम है आपका?
खुशी सिंह।
कहाँ के रहने वाले हैं?
हम बस्ती के रहने वाले हैं।
बस्ती के रहने वाले हैं। तो आज एक जनवरी 2024 नया वर्ष, कैलेंडर वर्ष, तो Ram Mandir आए आप दर्शन करने, कर लिए दर्शन?
हाँ हाँ। हाँ, दर्शन कर लिया क्योंकि नए साल की शुरुआत हम अपने आराध्य राम जी से करना चाहते थे। और मोदी जी के लिए तो बस एक गाना गाना चाहते हैं।
गाना गाना चाहते
<laughs> जो राम को लाए हैं हम उनको लाएँगे, जो राम को लाए हैं हम उनको लाएँगे, यूपी में फिर से हम, यूपी में फिर से हम भगवा लहराएँगे। Thank you.
देखिए, आपने सुनी यहाँ पर लोगों की राय और अभी भी अगर बात की जाए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बड़ी संख्या में लोग जो है वो सुबह से ही पहुंच रहे हैं दर्शन करने के लिए। और अब 22 जनवरी का इंतज़ार है जब प्राण प्रतिष्ठा जो है हो जाएगी, उसके बाद मंदिर जो है खुल जाएगा। और इस समय काम जो है वो ज़ोरों शोरों से चल रहा है, काम जो है वो तेज़ी से चल रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं चारों तरफ जो है वो इस समय तेज़ी से जो काम किया जा रहा है, ताकि उसके बाद आने वाले भक्तों के लिए जो पहले यहाँ पर जो गर्भगृह है जो उसको खोला जाएगा, उससे 10 फीट दूरी से जो है यहाँ पर दर्शन हो पाएंगे और उस तब तक वो काम कंप्लीट हो जाए, इसीलिए काम जो है पिछले ना ही सिर्फ अभी से बल्कि पिछले 3 सालों से जो है यहाँ पर काम चल रहा है, क्योंकि इतने बड़े क्षेत्र में इस काम को करना और उसके बाद सुचारू रूप से सभी व्यवस्थाओं को बनाना, बीच में कोरोना काल रहा 2 बार, उसमें काफ़ी ज़्यादा मुश्किल था, फिर भी प्रयास जो है जोरों शोरों से चल रहा है। जी।